प्रदूषण की रियल टाइम इंफॉर्मेशन के लिए आज ही Skymet AQI app download करें और अपनों की सेहत का रखें ख्याल।
नमस्कार, Skymet Weather में आपका स्वागत है। मैं हूं महेश पलावत। तो ये जो निम्न दबाव का क्षेत्र बना है, इसने गुजरात में काफ़ी अच्छी बारिश दी है पिछले 24 घंटों के दौरान। हालांकि पिछले दो दिनों से बहुत अच्छी बारिश गुजरात में हो रही है। अब ये धीरे धीरे जो इसके मध्य ज़िले हैं और उत्तरी ज़िले हैं, इन इलाकों में भी बारिश बढ़ेगी और जो महाराष्ट्र के ज़्यादातर इलाके थे उन इलाकों में बारिश में काफ़ी ज़्यादा कमी देखी गई है। तो ये जो लो प्रेशर एरिया है अब ये रिकर्व करेगा, यानी कि जो पश्चिम दिशा में बढ़ रहा था अब पश्चिम दिशा में न बढ़ करके ये उत्तर पश्चिम फिर उत्तर दिशा में बढ़ने की इसकी संभावना दिखाई दे रही है। तो ये अब जो उत्तरी गुजरात है उस इलाके में बारिश की गतिविधियाँ बढ़ सकती हैं, जैसे कि महेसाना, पाटन, पालमपुर, पालनपुर और बनासकांठा, सबरकांठा, इदार, इन सारे इलाकों में बारिश बढ़ सकती है। और उसी तरह से दक्षिण और दक्षिण पूर्वी राजस्थान में भी भारी बारिश की संभावना नजर आ रही है इस लो प्रेशर एरिया के प्रभाव से। और साथ साथ जो मध्य प्रदेश के कई ज़िले हैं वो बारिश पिछले दो दिनों से काफ़ी अच्छी बारिश हो रही थी। अब जो बारिश की गतिविधियां हैं वो जो पश्चिमी ज़िले हैं, दक्षिण पश्चिमी और पश्चिमी ज़िलों में बारिश की गतिविधियाँ बढ़ जाएंगी, जैसे कि आप कह सकते हैं कि धार, खांडवा, इंदौर, भोपाल, नीमच, बरबनी, उज्जैन, रतलाम, ये जो इलाके हैं इन इलाकों में बारिश अच्छी होगी। उसी तरह से डूंगरपुर, सिरोही, पाली, इन इलाकों में बारिश हो सकती है। और चित्तौड़गढ़, उदयपुर, बारन, टोंक, भीलवाड़ा, झालावाड़ और कोटा, बूंदी, इन सारे इलाकों में बारिश अच्छी होने की संभावना है। सवाई माधोपुर वगैरह में भी, अजमेर में भी बारिश हो सकती है और जो जयपुर है उस इलाके में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना नज़र आ रही है। तो मध्य भारत के जो पश्चिमी इलाके हैं उन इलाकों में बारिश अच्छी होगी। पश्चिमी राजस्थान में भी बारिश हो सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा हैवी रेन की चांसेज नहीं है, जैसे जोधपुर, बाड़मेर और ये जो इलाके हैं इन इलाकों में हल्की बारिश और या एक दो मॉडरेट स्पेल हो सकता है। और अब धीरे धीरे क्योंकि ये लो प्रेशर एरिया उत्तर की तरफ बढ़ेगा तो एक्सेस ऑफ मानसून ट्रफ भी उत्तर दिशा में आगे बढ़ना शुरू हो जाएगी और उसी तरह से पूर्वी सिरा भी उत्तर में बढ़ेगा। तो मध्य प्रदेश के कई भागों में अब अगले 24 घंटों के दौरान बारिश की गतिविधियां जारी रहेंगी, खास करके गुना, ग्वालियर, दतिया, मुरैना, शाजापुर और जो उसके आसपास के इलाके हैं, टीकमगढ़ हो गया, सिद्धि, सतना, पाना, सिंगरौली, इन सब इलाकों में बारिश की गतिविधियां बढ़ सकती हैं। तो कुल मिलाकर के मध्य भारत में बारिश की गतिविधियां काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। धीरे धीरे ये उत्तर भारत में भी बारिश जोर पकड़ेगी। कल से हमें उम्मीद है कि जो उत्तर प्रदेश और बिहार है इस इलाके में बारिश बढ़ जाएगी। तो लो प्रेशर एरिया अगला जो बनने वाला है बंगाल की खाड़ी में वो किस जगह बनेगा, किस तरह से आगे बढ़ेगा और ये जो लो प्रेशर एरिया है ये क्या असर दिखाएगा, इसका अपडेट हम अगले वीडियोस में आपको लगातार देते रहेंगे। Skymet Weather में अभी के लिए इतना ही।
मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर रखें नजर।